यहाँ पर हमें गुणनखंड करना है x की पावर ट्वेल्व माइनस वन का। देखो, इसके गुणनखंड करने के प्रोसेस में हमें कुछ फॉर्मूले यूज़ करने होंगे जिनको हम एल्जेब्रिक आइडेंटिटीज़ यानी बीजगणितीय सर्वसमिकाएँ कहते हैं। कौन कौन सी यूज़ होंगी पहले मैं तीनों लिख देता हूँ। सबसे पहला है कि x square minus y square is equal to x plus y into x minus y. दूसरा यूज़ होगा x cube plus y cube is equal to x plus y x square minus x y plus y square. और तीसरा यूज़ होगा x cube minus y cube is equal to x minus y x square plus x y plus y square. इन तीनों का यूज़ यहाँ पर होगा। ठीक है, यहाँ पर इनको हम नाम दे देते हैं। तो ये हमारा फॉर्मूला नंबर वन है, ये फॉर्मूला नंबर टू है और ये फॉर्मूला नंबर थ्री है। तो जहाँ जहाँ पे यूज़ होंगे वहाँ वहाँ पे हम मेंशन करते जाएंगे कि यहाँ पर ये यूज़ हो रहा है। अब वापस क्वेश्चन पे आते हैं, x power twelve minus one. तो सबसे पहले हम इसको क्या करेंगे, x की पावर सिक्स इसका स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर, यानी x square minus y square की फॉर्म में हम इसको लिख देंगे। और यहाँ पर हम पहला वाला फॉर्मूला अप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा, एक बार इसको प्लस करेंगे, x square minus y square होता है x plus y into x minus y, और एक बार माइनस कर देंगे। ठीक है, और यहाँ पे कौन सा यूज़ हुआ है तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं कि पहली सर्वसमिका या सर्वसमिका एक से, यानी ये यहाँ पे ये यहाँ पर यूज़ हुई है। अब देखो ये दोनों अपने आप में बिल्कुल काफ़ी इनका कॉम्प्लिकेटेड फैक्टराइजेशन है, यानी इनको हम अलग अलग यहाँ पर करेंगे। ठीक है, एक साथ करेंगे तो बहुत लंबा एक लाइन पे आ जाएगा ये। सबसे पहले करेंगे x की पावर सिक्स प्लस वन का, इसको हम लिख देंगे x की पावर टू की पावर थ्री एंड वन की पावर थ्री। क्यों? जिससे कि हम इसमें ये फॉर्मूला अप्लाई कर सकें। तो वही फॉर्मूला हम अप्लाई करेंगे। तो देखो x cube plus y cube क्या होगा, x plus Y. देखो आप इस फॉर्मूले को देखते रहो, ठीक है ना, जो यहाँ पर हम यूज़ कर रहे हैं सेकंड वाला। तो एक बार तो ये x plus Y हो जाएगा और फिर होगा x square minus x y plus y square. यहाँ पर कौन सा फॉर्मूला लगा है? सर्वसमिका नंबर टू से, सेकंड वाली फॉर्मूले से। और ये हो जाएगा यहाँ पर x square plus one x की power four minus x square plus one. इतना समझ आ गया। अब बात, अब ये हो चुका है, ये वाला हो गया है, ठीक है ना। अब बात करते हैं इसकी, x की पावर सिक्स माइनस वन। देखो x power six minus one जो है, ये सबसे पहले तो हम इसको लिखेंगे x की पावर थ्री का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर, और ये हो जाएगा you know x square minus y square की फॉर्म फिर से आ गई है, तो एक बार इसको प्लस करेंगे और एक बार इसे माइनस करेंगे, और यहाँ पर फॉर्मूला लगा है कौन सा, वही फर्स्ट वाला, पहले फॉर्मूले से। और अब फिर से आप यहाँ पर देखोगे तो ये x की पावर थ्री प्लस वन है, तो ये x power three plus one की पावर थ्री आ जाएगा, और यहाँ पर ये x की power three minus one power three आ जाएगा। तो यहाँ पर दोनों ही अब यूज़ होंगे फॉर्मूले। आप देखोगे x cube plus y cube और x cube minus y cube दोनों ही यूज़ होंगे। तो ये हो जाएगा, पहला वाला यूज़ करेंगे हम x cube plus y cube, x plus y, x square minus x y plus y square, और दूसरा वाला यूज़ करेंगे x minus y, x square plus x y plus one, इस तरह से है। और यहाँ पर फॉर्मूले यूज़ हुए हैं सेकंड और थर्ड, ठीक है। तो यहाँ पर जो है अब इनको हम एक साथ लिख देंगे, एक ये है और एक ये है। तो फाइनली हम लिख देंगे x power twelve minus one is equal to, सबसे पहले हम ये ऊपर वाला लिखेंगे इसको, तो ये हो जाएगा x square plus one x four minus x square plus one, और उसके बाद हम ये जो ये वाला हिस्सा है ये लिखेंगे। तो यहाँ पर ये है x plus one x square minus x plus one x minus one x square plus x plus one. Okay, और ये हमारा आंसर आ चुका है। I hope आपको ये सोल्यूशन समझ आया होगा।